प्रिय मित्रों, आपका अपने YouTube channel G S Yukti पर हार्दिक स्वागत है। आज हम लोग लघु मात्रिक तत्व यानी Micronutrients जो प्लांट्स में पाए जाते हैं उनके संबंध में अध्ययन करेंगे। मित्रों, प्लांट्स में इतने तरह के तत्व पाए जाते हैं, जैसे प्राथमिक खनिज, उसमें नाइट्रोजन है, फास्फोरस है और ये पोटेशियम है। इसके बाद एक द्वितीयक खनिज भी, इनकी भी आवश्यकता होती है पौधों को, उसमें है कैल्शियम और ये सल्फर, फिर मैग्नीशियम। इसके बाद एक होता है सूक्ष्म खनिज या माइक्रो मिनरल्स, इनकी भी ज़रूरत होती है। इसमें है कॉपर सी यू, फिर जिंक जेड एन, फिर आयरन एफ ई, उसके बाद manganese M N, molybdenum M O और बोरान बी। तो इतनी की ज़रूरत होती है। इसके बाद मित्रों बृहद पोषक तत्व की बात करते हैं। बृहद पोषक तत्व, बृहद पोषक तत्व वे पोषक तत्व होते हैं जिनकी पौधों को अधिक मात्रा में आवश्यकता होती है, इसीलिए इनको कहते हैं Micronutrients यानी बृहद पोषक तत्व। इसके उदाहरण देखते हैं तो इसमें उदाहरण है मित्रों nitrogen, potassium, calcium, phosphorus, magnesium, sulphur, oxygen, carbon और हाइड्रोजन। पादप ऊतक में इनकी सांद्रता एक से दस मिलीग्राम पर लीटर शुष्क मात्रा में होती है। इसके बाद एक होता है सूक्ष्म पोषक तत्व। वे तत्व जिनकी आवश्यकता पौधों को बहुत कम मात्रा में होती है, यानी इनकी आवश्यकता बहुत कम मात्रा में होती है, सूक्ष्म पोषक तत्व कहलाते हैं। जैसे M N, C U, F E, M O, Z N, boron, C L, N I आदि, यानी manganese, copper, iron, molybdenum, zinc, boron, chlorine, nickel आदि। इनकी सांद्रता पादप ऊतकों को 0.1 मिलीग्राम पर लीटर शुष्क मात्रा में होती है, तो इनकी बहुत कम मात्रा में आवश्यकता होती है, महज 0.1 मिलीग्राम पर लीटर। इसके बाद सूक्ष्म पोषक तत्व की एक परिभाषा यहाँ पर भी लिखी हुई है, दोनों एक ही बात है, बस इसमें फिर से एक बार एक चीज़ देख लेते हैं हम लोग कि सूक्ष्म पोषक तत्व में क्या क्या है। जैसे लोहा है, कोबाल्ट है, क्रोमियम है, तांबा है, आयोडीन है, मैग्नीज है, उसके बाद सेलेनियम, जस्ता और मॉलिब्डेनम आदि, ये सूक्ष्म पोषक तत्व है। इसके बाद हितकारी पोषक तत्वों की भी पौधों को ज़रूरत होती है, वे हैं एन ए यानी sodium, S I silicon, cobalt और एस ई सेलेनियम। इसके बाद आविष तत्व यानी टॉक्सिक एलिमेंट्स भी होते हैं कुछ, इसके बाद एक होता है अनिवार्य तत्व। अनिवार्य तत्व भी पौधों के लिए कुछ ऐसे तत्व होते हैं जो अनिवार्य होते हैं, उन्हें अनिवार्य तत्व कहते हैं। इसके बाद मित्रों देखिए, पौधे, पौधों के लिए कौन कौन से तत्व आवश्यक हैं, तो उनको दो भागों में बांट दिया गया। फ्रेम कार्य तत्व, यानी कि ऐसे जो खास तत्व हैं जो हवा और पानी से ले लिए जाते हैं, जैसे कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन। इसके बाद खनिज तत्व, खनिज तत्व ये मुख्यतः मिट्टी से आयनित रूप में ले लिए जाते हैं। चौदह हैं टोटल, टोटल चौदह हैं। माइक्रोन्यूट्रिएंट्स यानी वृहद पोषक तत्व ये छः होते हैं और सूक्ष्म पोषक तत्व आठ होते हैं। इस तरह से आठ छः चौदह हो जाते हैं। अगर हम माइक्रोन्यूट्रिएंट्स या वृहद पोषक तत्वों की बात करें तो उसमें इसकी दो कैटेगरी है, प्राथमिक पोषक तत्व जो कि तीन है और द्वितीय पोषक तत्व जो कि तीन है। इस तरह से तीन तीन के ग्रुप में डिवाइड हो जाता है। तीन प्राथमिक पोषक तत्व हैं नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम। इसके बाद द्वितीयक पोषक तत्व हैं कैल्शियम, मैग्नीशियम और सल्फर। इसके बाद सूक्ष्म पोषक तत्व में आप जानते ही हैं जस्ता, जिंक, मैग्नीज, लोहा, बोरॉन, मॉलिब्डेनम, क्लोरीन और निकल। तो मित्रों ये है पूरी कैटेगरी आवश्यक पौधों के पोषक तत्व हैं, उनकी पूरी कैटेगरी है। तो ख़ास तौर से हम लोग ध्यान रखेंगे कौन कौन से तत्व हैं। जैसे बृहद तत्वों की बात करें तो उसमें कार्बन आएगा, हाइड्रोजन आएगा, ऑक्सीजन है, nitrogen, phosphorus, potassium, calcium, magnesium और सल्फर। अगर हम सूक्ष्म पोषक तत्वों की बात करें तो iron, manganese, boron, molybdenum, copper, zinc, chlorine, nickel, cobalt, sodium और सिलिकॉन। तो ये महत्वपूर्ण कैटेगरी है प्लांट ग्रोथ के लिए। दो ही महत्वपूर्ण है कैटेगरी, एक है माइक्रोन्यूट्रिएंट्स की कैटेगरी यानी वृहद पोषक तत्व और एक है माइक्रोन्यूट्रिएंट्स की कैटेगरी यानी सूक्ष्म पोषक तत्व या अल्पमात्रिक पोषक तत्व। तो मित्रों देख सकते हैं कि अगर ग्रोइंग पॉइंट होता है कहीं पर, यानी जहाँ कल्ले वगैरह निकलते हैं पौधों में, तो वहाँ पर कैल्शियम और बोरान की नीड होती है। और कहीं नई लीव्स या नई पत्तियाँ होती हैं वहाँ पर सल्फ़र, कॉपर, आयरन और मैग्नीज की नीड होती है। इसी तरह से अगर मध्य पत्तियाँ यानी जो बीच वाली पत्ती होती है उसमें जेड एन की नीड होती है। और जो पुरानी पत्तियाँ होती हैं उनके लिए एन पी के एम जी और एम ओ की नीड होती है, यानी नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम, मैग्नीशियम और मॉलिब्डेनम की नीड होती है। देख सकते हैं कि बोरान के क्या कार्य हैं। इसके बाद हम लोग गंधक के कार्य को भी समझ सकते हैं कि पत्तियों में गंधक का क्या कार्य होता है या पौधों में गंधक का क्या कार्य है, सल्फर का क्या कार्य है। मैग्नीज जस्ता, मैग्नीशियम, फास्फोरस, कैल्शियम, लोहा, तांबा, मॉलिब्डेनम, पोटेशियम, नाइट्रोजन। इनके कार्यों को हम बहुत आराम से समझ सकते हैं। मित्रों, अब हम लोग अपनी उस महत्वपूर्ण युक्ति को देख लेते हैं जिसके माध्यम से हम पौधों के लिए आवश्यक सूक्ष्म तत्वों या अल्पमात्रिक तत्वों को याद रख सकते हैं। इसके लिए हमारी ट्रिक है फेकू मनमोहन जाबे निकल। फे से एफ ई यानी आयरन, कू से सी यू, मन से एम एन, मोहन से एम ओ, जा से जिंक, जा से जिंक, बे से बोरॉन, नी से एन आई निकल और कल से सी एल यानी क्लोरीन। तो इस तरह से सूक्ष्म पोषक तत्व हैं F E, C U, M N, M O, Z N, B, N I और सी एल। तो मित्रों, इस युक्ति के थ्रू आप बहुत ही आराम से पौधों के लिए आवश्यक सूक्ष्म पोषक तत्वों या अल्पमात्रिक तत्वों को याद रख सकते हैं। तो मित्रों, हमारा वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। उम्मीद है कि आपको यह पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर हमारे चैनल पर आप नए हैं तो कमेंट भी कीजिए, इससे अपना हौसला बढ़ता है। फिर मिलते हैं किसी अन्य वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।